तो गाइस आज़ मोग बात करेंगे, एक ऐसी कौन सी बड़ी सी बील्डिंग हैं जिसमें हमेशा हमेशा लूट एकदम मतलब एकदम बराबर होती है, ऐसंगते हैं कि कभी ज़्यादा कभी कम बट उसमें होती है कि लूट ज़्यादा हो सकती है तो देखते हैं वह जगा किधर है अच्छा होगा हमारा प्लेन जाए उस जगा प्लेन उस डायरेक्शन से जाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करें एक में कपने तो ठीक है ना हुँ सही है चलिए वाइस वीए स्टार्ट करें स्टार्ट और माच भी तो हम लोग आ चुके हैं अपने एडिया में उससे पहले हम लोग सब कुछ ऑफ कर देते हैं किसी से बात में करी चलो वाई हमारा प्लेन उस जगह से आएगा मैं आपको मार्क करके उधर दिखा देता हूं वह जगह किधर है यह देखिए इधर है वह जगह भली आपको लग इतनी बड़ी बिल्टी यह है इतनी बड़ी बिल्टींग और उसमें लूट भी ऐसी एक टम बड़ी तो चली हम लोग पहले अपने बंदों को म्यूट कर देते क्योंकि हमें उन से बात नों करने हैं अरे ज़ए इलो प्रपेर प्रेशिट चलिया साथ यह ले खाष खाष तो आज देखिए हम लोग पहुंचने ही वाले उस जगह वो देखिए उधर वो रहा और यह जगह है माइल्टा पावर की पास जगह की लूट मतलब इतनी अच्छी होती है ना आपको बता नहीं सकता है देखिए शुरुआत में बहुत लोग उतरते हैं तो हो सकता है इस बार हम लोग को यहां पे जादा लोग भी मिल जाए तो हमें मतलब अच्छी तरीके मतलब एकदम फूक फूक के कदम रखना होगा पता चला कभी किसी ने मार दिया तो यह देखिए हम उस जग गन मिल रही है तो अगली बार मिल रही है कुछ अगली बार कुछ मिली नहीं रहा है मतलब अगली बार मिली वह देखिए बंदा गिर रहे हैं तो हम चलिए कहीं और उतरते हैं थोड़ा मीचे से स्टाट करते हैं भागना शुरू करते हैं क्यों हमारा पीछा कर रहोगा दे लिए जल्दी से उपर ये देखे गन मिल गई अब उपर चलते उसको माणने के लिए अब कर देखे कोई आ रहा है किसको माणने आई है कहां पर वही शकल तो जारा रिखा दूए कहां या डराता है कि उपर चले चलते यह देखे थ्री एक्स भी मिल गया आप देखे क्या क्या मिल गया डीपी थी बट मैंने उठाईनी बाद में उठाएंगे बंदे को मार के विजय उस पे विजय पाके डीपी उठाएंगे कि अनु किजह रहे है कि ओनु यह रियल बंदा है अब लोग को लग रहा होगा कि मैं कूने में की चुपाऊं मैं कूने में इसलिए चुपाऊं कि वो रियल बनना है और रियल बंदे को मारने में थोड़ी तो डिफिकल्टी होती है बट हम लोग विजय पा लेंगे उसलिए उपर अब हमें उपर जाने का मन कर रहे हैं देखें हमें फूट स्टेप उसको सुनाई दे रहे होंगे कि दूपर चलें कि उससे पहले दो चार बैंडिक वो रहां दिग्या दिग्या वह मानने की पूरी त्यारी कर रहा है हाँ पिक करेगा हां बच्चू कहां है पिक करेगा ना यह मरा मरा की नहीं मरा भाई भाई तो मरा है की नहीं मरा है उपर चल के ही पता चलेगा यह लगता है मरा नहीं है बहुत डरा रहा है क्यूंकि इसको डराने का नतीजा देखिए इधर हमने लूटिंग तो कर लिए अच्छी अब देखिए उपर क्या है वह उपर नहीं सोरी यह देखिए फरस्टेड और यह देखिए यह हमको मिल गया हमारा प्यारा सा मेडिकेट मेडिकेट रेल्ली फाउंड होता है बट मैं यहां तीन-चार बारा रहा हूं मेको मेडिकेट मिली है बट ज़रूरी नहीं है मेरे को मिले तो आपको भी मिले वह यह देखिए और कॉन यहां पर छोड़के चलिए नहीं यह तो शुषात की लूट है जोई अब सकारेल से बंदे को उड़ाएंगे हाँ अच्छा वो बंदे को मैंने नौक कर दिया था वो रियल बंदे को आखिरकार मैंने नौक ही कर दिया था कहा गया उसका क्रेट का जर्वनी किदर एक रेट किदर बनाए आज हम उसके क्रेट को लूट के रहेंगे कि बड़ी मुश्कित बड़ी अच्छी तारी कि समार रहा था उदर को रेयर किदर आओ फ्लेयर गुन एक मिनट वह फ्लेयर गुन लग रही है एक मेट जल्गी उदर जलते हैं यह तो फ्लेयर गुन लग रही है कहांगी अब यह तो रैड रैड कुछ दिख रहा था वो रही उदर है तो फ्लेयर गुन है वाई भाई मजे ओ भाई ओ वाई देखा जैसे कि गायस आपने आज हमें फ्लेयर गुन मुझे एक महिने के बाद फ्लेयर गुन मिल्य है तो आपने देखा यहां कि लुटिंग वाई तो छली अब आपने लूटिंग हो गई इतनी लूटिंग में बट हमें उसके लिए किसी भी ऐसी जगह पर जाना होगा बट हम ड्रॉप नहीं बुलाएंगे फ्लेयर का बताओं क्यों मतलब हम लोग ड्रॉप तो बलाएंगे ही बट आप फ्लेयर बुलाते समय एक चीज बिलकुल ध्यान रखिएगा कि आप कभी भी सरकल के बाहर ना बु क्योंकि वो फिर वो क्या होगा कि वो ड्रॉप में गाड़ी निकल के आएगी कि ताकि आप वो गाड़ी इसलिए आती कि ताकि आप सेफ जोन के अंदर जा सकों तो गाइच से लिए ऐसके वीडियो में इतना ही बाबाई तो इस मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब मेरी अगली वीडियो के लिए ऐसी फ्लेयर गन वाली वीडियो के लिए तो बाबाई